हरे कृष्णा डियर स्टुडेंट्स टुडे वी विल स्टार्ट अबर चैप्टर नमबर त्वेल मनी ओके मनी मीन्स पैसे आप लोगों ने पैसे तो सब लोगों ने देखे ही होंगे घर में ठीक है वी यूज मनी टू बाय थिंग्स वी नीड ओके हम लोग मनी का उपयोग क करते है जब को कोई चीज खरीदनी होती है भी युज कॉईंस और फॉलोविंग らविंग डिनोमिनेशन जो kons खहां कॉन-कॉन से हमें कॉन-कॉन मिलतल है कॉन-कॉन से कॉइं सोते है टन की गपीस टेन का कॉइन होता है 5 रुपईस का कॉईन होता है 2 रुपेस का कॉईन हो that we use notes of the following denominations, okay, हम लोग notes भी यूज़ करते होंगे, आप लोग उने notes भी देखे होंगे, काई-काई के notes होते हैं, कौन-कौन से, 5 रुपीज का होता है, 10 रुपीज, 20 रुपीज, 50 रुपीज, 100 रुपीज, 200 रुपीज, 500 रुपीज and 2,000 रुपीज, ये सारे notes होते हैं, okay, currency, the note and coins we use are called currency, जो भी notes होते हैं, जो भी coins होते हैं, उनको हम लोग क्या बोलते हैं, currency बोलते हैं, okay, we write this sign for रुपी and P for पैसे, रुपीज के लिए हम लोग ये वाला sign यूज़ करते हैं, और पैसे के लिए हम लोग P यूज़ करते हैं, okay, और 1 रुपी जो होता है, वो हमेशा 100 पैसे के equal होता है, 100 पैसे is equals to 1 रुपीज, okay, now let's see exercise, count the money, the first one has been done for you, okay, हमको यहाँ पर कुछ notes और coins दिये हुए हमको count करना है कि वो कितने हैं, okay, 10, 10 रुपी, प्लस 5 रुपीज, 10 प्लस 5, 15 रुपीज, 15, 15, 2 का coin है, 15 के बाद, प्लस 2, 17, प्लस 1, 18, okay, next is 5 कॉइन, 5 रुपीज कॉइन, okay, 5 प्लस 1, 6, okay, यह तो 6 हो गया, 50 पैसा और 50 पैसा, 50 पैसा और 50 पैसा हमेशा होता है, 1 रुपी, okay, क्योंकि यह मैंने क्या बताया आपको, 100 पैसा is equals to 1 रुपी, तो 50 प्लस 50, यह दोनों पै पैसे है, 50 प्लस 50 पैसा is equals to यह क्या बन गया, 100 पैसा और 100 पैसा is equals to 1 रुपी, okay, 100 पैसा is equals to 1 रुपी, तो 5 प्लस 1, 6 प्लस 1, 7 रुपीज, okay, next is 50 प्लस 50, 50 प्लस 50, 100 रुपीज, प्लस 10, 100 प्लस 10, 110 प्लस 5, 115 रुपीज, कितने रुपीज है हमारे पास, 115 रुपीज, next one is 100, 100, 100 प्लस 100, 200, 200 प्लस 50, 250 प्लस 20, 270, कितने रुपीज है हमारे पास, 270 रुपीज, Okay, now fifth question, fifth, 500, 500 plus 100, 600 plus 20, 620 plus 10, 630 plus 1, 631 rupees, 631 rupees. Now next, 100, 100, 100 plus 100, 200, 200 plus 50, 250 plus 5, 255 plus 2, 257, 257 rupees. Okay, now you will practice at your home to count money. Okay.